जनवरी को डेडलाइन मान करके तैयारी कीजिए। 15 जनवरी के बाद में आपकी एग्ज़ाम स्टार्ट, क्योंकि आप मार्च के भरोसे मत रहिए। सपना देखना तो हर एक इंसान का फ़र्ज़ है ना, वही सपना group d वाले तीन साल से देख रहे थे। अब आप एक बात सुनिएगा, अगर उसी सपने को आप अपनी बेवकूफ़ी की वजह से अगर गवा दोगे, तीन साल से जिस चीज़ का वेट कर रहे थे वो वेट आप ही नहीं, आपके घर वाले, आपके माँ बाप भी कर रहे थे। अगर एक छोटी सी गलती की वजह से आप उसे गवा दोगे तो आप ज़िंदगी भर पछताते रहोगे, क्योंकि ये लास्ट मौका है। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, हो सकता है कई लोगों को लगेगा कि सर अपने फ़ायदे के लिए भी बोल रहे हैं, क्योंकि लोग सोचने वाले कुछ भी सोच सकते हैं। लेकिन एक बात सोचिएगा कि इसमें मेरा क्या फ़ायदा है। आप group d की एग्जाम डेट को एकदम निश्चिंत होकर के बैठे हैं कि अब तो कुछ नहीं, रेलवे सो रहा है। ठीक है, ध्यान से सुनिएगा। आपको पता है कि 15 दिसंबर से मॉडिफिकेशन लिंक आने वाला है। आप ये सोच करके बैठे कि 15 दिसंबर से मॉडिफिकेशन लिंक आएगा, 20-25 दिन ये चलेगा, उसके बाद में आपका जनवरी के अंदर Ntpc का रिजल्ट आएगा और फरवरी के अंदर उसकी एग्जाम होगी, तो हम तो मार्च के बाद एग्जाम देंगे। आप ये भूल रहे हो कि हम रेलवे के पीछे पड़े हुए हैं। अगर कोई इंसान झुंझला जाता है ना, हम कितने पीछे पड़े हैं, दो प्रोटेस्ट ऑलरेडी हो चुके हैं, तेरह तारीख को वापस इसको लेकर के एग्जाम डेट को लेकर के प्रोटेस्ट होगा। अगर हम ऐसे पीछे पड़े रहे तो कोई झुंझला जाता है ना, वो इंसान होता है कि ले भाई तुझे जो चाहिए वो पकड़, लेकिन हम उस टाइम पे ये नहीं सोच पाते कि हम जो मांग रहे थे वो हमें मिल तो गया, लेकिन हम इसे ग्रहण कैसे करें, ये सबसे बड़ी बात होगी। वही चीज़ एकदम से है। पंद्रह दिसंबर को मॉडिफिकेशन लिंक जारी होगा, उसके पहले या फिर उसके आसपास अगर उसी ड्यूरेशन के अंदर जब आप मॉडिफाई कर रहे हो तो ये चीज़ें आपको अगर उसी टाइम कोई नोटिस आ गया, क्योंकि आप ये चीज़ भूल चुके हो, मॉडिफिकेशन लिंक के बाद में आपने एक रेलवे मंत्री जी का बयान भी सुना होगा, जो बाइट आपको सभी टीचर्स हैं वो वीडियो बना करके दिखा रहे थे, उसमें बोला था कि जैसे मॉडिफिकेशन लिंक में आप मॉडिफाई कर देते हो अपनी फोटो सिग्नेचर, उसके बाद में जस्ट बाद में आपकी एग्जाम ले ली जाएगी। रेलवे के लिए बड़ा इश्यू नहीं है, तो मेरी बात को गौर से सुनिएगा। मैं आपको एक शुभचिंतक होने के नाते सिर्फ आपको ये बोल रहा हूँ, इसमें मेरा कोई फ़ायदा नहीं है, लेकिन आप जो सपना देख रहे थे ना वो सपना कहीं अधूरा न रह जाए, इसलिए मैं एक, आपको एक टारगेट दे रहा हूँ। इस बात को गौर से सुनिएगा। अगर आप मार्च के बाद मान करके चल रहे थे तो कोई दिक्कत नहीं, वो मान के चलिए, लेकिन एग्जाम अगर एकदम से हो गई तो आप क्या करोगे। आपको पता है कि दिसंबर दो हज़ार बीस में बीस से पच्चीस दिन पहले एकदम से Ntpc का नोटिस आ गया था और वो लोग नहीं समझ पाए थे कि वो क्या करे, वही चीज़ आपके साथ हो सकती है। मैं सिर्फ आपको एक बार फिर से चेतावनी दे रहा हूँ कि पंद्रह जनवरी, ध्यान से समझिएगा, पंद्रह जनवरी को डेडलाइन मान करके तैयारी कीजिए। पंद्रह जनवरी के बाद में आपकी एग्ज़ाम स्टार्ट होने की संभावना बन सकती है, क्योंकि रेलवे अब इसको और ज़्यादा डिले नहीं करेगा। इसलिए फिर से कह रहा हूँ, इस चीज़ पे गौर कीजिएगा, पंद्रह जनवरी को टारगेट मान करके ही प्रिपरेशन कीजिए। आप मार्च के भरोसे मत रहिए। कोई बात नहीं, अगर मार्च में एग्ज़ाम होगी तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन हम अगर प्रिपेयर रहे पहले से तो क्या बुराई है।
आपको कईयों को लगेगा कि ये तो फेंकेलोजी है, ये अपने कोई ना कोई मतलब के लिए वीडियो बना रहा है। दोस्तों मेरा मतलब होगा, चलो मान लीजिए मेरा मतलब होगा, लेकिन मेरे मतलब की वजह से अगर आपके साथ कुछ अच्छा हो रहा है तो इसमें बुरा कहाँ है। कई लोग सिर्फ कमियाँ निकालने वाले कमियाँ निकालते हैं, लेकिन वो बच्चा जो तीन साल से इंतजार कर रहा था, एकदम से डेट आ गई, पेंडेमिक की वजह से, पारिवारिक कंडीशन ख़राब होने की वजह से बहुत से बच्चों के मैसेज ऐसे हैं मेरे पास कि जो प्रिपरेशन छोड़ चुके थे, अब उनके सामने अगर एकदम से डेट आ गई तो वो सपना तीन साल का कहीं ना कहीं धूल में ना मिल जाए। तो इस सबसे बड़ी बात है। मैं फिर से करूँ, पंद्रह जनवरी को टारगेट मानकर प्रिपरेशन कीजिए। अगर आगे का होगा तो कोई दिक्कत नहीं। अब इसके लिए आपको मेन टारगेट क्या करना है, ध्यान से समझिएगा। इसके लिए आपको group d के अंदर सबसे मेन होगी जनरल साइंस, ठीक है। जनरल साइंस आप अलग-अलग बुक्स पढ़ चुके हो, लेकिन उस चीज़ को आप खुद की लैंग्वेज में अगर पढ़ेंगे तो अलग मज़ा होगा। इसी जनरल साइंस को मैंने हैंड रिटन Notes खुद की लैंग्वेज में बनाए हैं, जो कि ओनली नाइन्टी नाइन रुपीज़ में अवेलेबल है। इसका कॉम्बो भी मैं आपको बताऊँगा, ध्यान से समझिएगा। इसकी न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी आपको मिल जाएंगे। ये कमाने के लिए नहीं, सिर्फ आपकी ये चीज़ हेल्प हो सके इसके लिए। रीजनिंग सबसे मेन टारगेट होता है, क्योंकि मैथ नहीं हो पाती है। ये सिर्फ आपकी नाइन्टी नाइन रुपीज़ में अवेलेबल है। ये तो नहीं कि आपको दो तीन हज़ार की कोई चीज़ बता रहा हूँ, आपको अच्छा लगे तो देख लीजिएगा। इसके बाद में करंट अफेयर सबसे मेन इंपॉर्टेंट है। करंट अफेयर है वो मेन इंपॉर्टेंट है। ये आपको यहाँ पे ध्यान से सुनिएगा, ये करंट अफेयर आपको कुछ समय के लिए अभी वन एटी रुपीज़ में ही अवेलेबल है, तीन साल का दो हज़ार उन्नीस से दिसंबर दो हज़ार इक्कीस तक का। इन सब का अगर आप अगर यहाँ पे सारी की सारी चीज़ें अलग से लेते हैं और इनका कॉम्बो लेते हैं तो कॉम्बो के अंदर आपको सारी की सारी चीज़ें हैं वो अलग से मिल जाएगी। तो group d का Combo Pack भी अवेलेबल है। group D Combo Pack में ये सबसे बड़ी खासियत होगी कि इसके अंदर आप NTPC और group D दोनों के लिए है और एग्जाम तक जब तक का होगा उसमें आपका करंट अफेयर अपडेट होता रहेगा। जो भी नई चीज़ें होंगी, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे, वो सब कुछ अपडेट होते रहेंगे। आप कॉम्बो पैक के अलग-अलग भी अगर ये चीज़ें लेना चाहते हैं तो जाकर के इनका फ़ायदा उठा सकते हैं। मैं बस आपको इतना सा कह रहा हूँ कि आप सबसे बड़ी बात यह है कि group d का जो टारगेट है वो पंद्रह जनवरी मान करके ही प्रिपरेशन कीजिएगा। आप अगर एकदम से ऐसा कुछ हो गया तो कहीं आपको पछताना ना पड़े। जो ऐप का लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा और सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो चैनल पर बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके अपना प्यार जरूर बनाए रखिएगा। अभी के लिए इजाज़त दीजिए, जैसे कोई और अपडेट होगी जल्द इन्फॉर्म करूँगा। अभी के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।